जम्मू-कश्मीर के Budgam district के Makhama गांव में एक ऐसी घटना घटी है जिसने फिर से एक बार घाटी में तनाव पैदा कर दिया है। बीते बुधवार को एक शख्स अपनी वैगनार गाड़ी से Srinagar-Gulmarg road पर कहीं जा रहा था, तभी CRPF के जवान ने उस पर फायरिंग कर दी। फायरिंग क्यों की? क्योंकि CRPF के स्पोक्समैन पंकज सिंह का मानना है कि वो शख्स जो वैगनार गाड़ी पर जा रहा था उसने पहले एक चेक पॉइंट को तोड़ा और अब वो दूसरी चेक पॉइंट की तरफ आगे बढ़ रहा था। CRPF को लगने लगा कि कहीं ये सबोटाज यानी हमले की साजिश तो नहीं है। इसके तहत CRPF ने पहले वार्निंग देकर शॉट चलाया था, लेकिन जब ये शख्स काबू में नहीं आया तो इसके एक गोली चेस्ट और एक शोल्डर पर CRPF ने फायर कर दी। अब इस फायरिंग के बाद उस पूरे इलाके में इंटरनेट बंद कर दिया गया है। CRPF का मानना है कि यह सबोटाज या हमले की साजिश इसलिए रची जा सकती थी क्योंकि उसी वक्त आर्मी का एक कॉन्वॉय यानी आर्मी का एक जत्था वहां से गुजर रहा था। यह घटना का पता जब वहां के लोकल लोगों को चला तो वो लोगों ने अपना गुस्सा CRPF और इंडियन आर्मी पे निकाला। उन लोगों का कहना है कि अगर CRPF उसे रोकना चाहती थी तो उसके गाड़ी को पंक्चर कर सकती थी या फिर पीर मेहराजुद्दीन के पैर पर गोली चला सकती थी, लेकिन CRPF ने यह नहीं किया। पीर मेहराजुद्दीन के अंकल का मानना है कि यह एक कोल्ड मर्डर है। यही नहीं कि पीर मेहराजुद्दीन को जब गोली लगी तो CRPF ने उसे श्रीनगर के एसएचएमएस हॉस्पिटल लेकर गई थी, लेकिन वहां पर उसे मृत घोषित कर दिया गया। पीर मेहराजुद्दीन के पिता जब उनसे मिलने के लिए हॉस्पिटल पहुंचे तो उनका कहना है कि CRPF ने उन्हें रोका और उनसे आइडेंटिटी कार्ड भी मांगी, तब जाकर उन्हें अपने बेटे से मिलने की अनुमति दी गई। इस घटना के बाद राजनीति भी इस पर शुरू हो गई है। जम्मू-कश्मीर प्रदेश कांग्रेस, पीडीपी और उमर अब्दुल्ला ने इस पर कंडेम जताया है और उनका कहना है कि इस मामले पर जांच होनी चाहिए। न सिर्फ जांच होनी चाहिए, एक स्पष्ट और जल्दबाजी में एक ऐसी जांच होनी चाहिए जो जम्मू-कश्मीर के लोगों को लगे कि अभी भी भारत सरकार उनके साथ है। आपको बता दें कि 2020 में जम्मू-कश्मीर के अंदर 9 सिविलियन की मौत हो चुकी है। piyush kumar की रिपोर्ट, HEADLINES21 के लिए।